नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है SportingVerse की इस नई वीडियो पे। आज हम बात करने वाले हैं स्पोर्ट्स के ऊपर, wrestling के ऊपर, para shooting के ऊपर, ट्रायथलॉन के ऊपर, athletics के ऊपर और French Open के ऊपर। तो बने रहिए मेरे साथ। तो यार पहली न्यूज़ आ रही है wrestling की तरफ से। तो हमारा हुआ था wrestling कप बोलत ट्रूलिखान में, जिसमें बजरंग पूनिया जी ने ब्रॉन्ज जीत लिया और अमन ने जीत लिया यहाँ पे गोल्ड। इसके साथ ही इंडिया के टोटल मेडल हो चुके हैं ट्वेल्व और मैं बताता हूँ आपको इसके बारे में डिटेल। इसके बाद जैसे आप देखोगे तो इंडिया ने सिक्स गोल्ड मेडल जीते हैं, जिसमें से पाँच इसमें वुमेंस ने जीते हैं। तो यार ये बहुत बड़ी बात है और इंडिया इसमें वुमेन कैटेगरी में, या आप कह सकते हैं वुमेंस के अंदर नंबर वन आई है। तो मैं आपको बताता हूँ डिटेल इसकी रिजल्ट्स। तो सबसे पहले वुमेंस की बात करते हैं। तो मानसी ने जीता है फिर गोल्ड में 57 के जी में गोल्ड जीत लिया। इसके अलावा सरिता ने 59 के जी में गोल्ड, साक्षी ने 62 के जी में गोल्ड, मनीषा ने 65 के जी में गोल्ड, दिव्या ने 68 कैटेगरी में गोल्ड, बिप्शा ने 72 के जी में सिल्वर, पूजा ने 76 के जी में ब्रॉन्ज, इसके अलावा सुषमा ने 55 के जी में ब्रॉन्ज। इसके अलावा अगर मेंस फ्री स्टाइल की बात करते हैं तो अमन ने जीत लिया 57 के जी में गोल्ड, बजरंग पुनिया ने 65 के जी में ब्रॉन्ज, मोहित ने 125 के जी में ब्रॉन्ज और गेको रोमन में नीरज ने जीत लिया 63 के जी में ब्रॉन्ज जीत लिया। तो यार कॉन्ग्रेचुलेशंस टू देम। और इसके बाद में हमारा विकीपीडिया का ऑफिशियल पेज, इसमें ये कजाकिस्तान में हुआ था दो से पाँच जून के बीच में, और इंडिया आप देख सकते हो वुमेन के अंदर नंबर वन चैंपियन है, चैंपियन बनी है। इसके बाद अगर आप डिटेल में आप देखोगे तो मेडल टेबल ये है, इंडिया के पास छः गोल्ड मेडल हैं, एक सिल्वर, पाँच ब्रॉन्ज और टोटल बारह मेडल्स आ चुके हैं। ईरान से सिर्फ दो मेडल पीछे हैं। तो तकरीबन आप समझ सकते हो कि मतलब इंडिया की पोजीशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यहाँ पे। और तकरीबन आप मेन फ्री स्टाइल में देखोगे तो इंडिया सेकंड पोजीशन में रहा था और वुमेन फ्री स्टाइल में इंडिया फर्स्ट पोजीशन में रहा था। तो इसके बाद हम आगे चलते हैं, हम चलते हैं शूटिंग की तरफ। तो यार एक और वर्ल्ड रिकॉर्ड इन्होंने बना दिया है, अवनी जी ने, इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया है और ये पेरिस पैरा ओलंपिक्स 2024 के लिए क्वालिफाई हो चुके हैं। ये हमारे उभरता हुआ स्टार है और इन पे ज़्यादा ध्यान इसलिए शायद लोग कम देते हैं क्योंकि ये पैरा ओलंपिक्स की बात हो रही है, लेकिन तो इन्होंने गोल्ड जीत लिया है और कितने पॉइंट्स के साथ, 250.6 के साथ। किस कैटेगरी में, women 10 metre air rifle standing के अंदर, और ये क्वालिफाई कर चुके हैं हाँ पेरिस पैरा ओलंपिक्स 2024 के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। ये सिर्फ और सिर्फ बीस साल की हैं। तो यार कॉन्ग्रेचुलेशंस टू देम। और तकरीबन आप इनकी फ़ोटो देख सकते हो। यार इनको जाने से पहले इनके साथ थोड़ी दिक्कत हो गई थी, इनके कोच और आप सपोर्टिंग स्टाफ आप जो देख रहे हो इनको वीज़ा की क्लियरेंस नहीं मिली थी। बाद में आके आपकी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने इन बीच में आए तब इन्हें वीज़ा मिला। तो आप सोच सकते हो अगर वीज़ा नहीं मिलता तो कितनी दिक्कत आती। और यार ऐसी दिक्कत होनी नहीं चाहिए हमारे इतने बड़े एथलीट्स को कि वीज़ा की प्रॉब्लम तो ना हो कम से कम, कि वो गेम पे ज़्यादा ध्यान दें रेदर देन वीज़ा के ऊपर। इसके बाद हम आगे चलते हैं कि एक और सिल्वर जीत चुके हैं हमारा para shooting में वर्ल्ड कप हो रहा था हमारा, तो इसमें मनीष और सिंघराज ने सिल्वर जीत लिया है mix team 50 metre pistol events के अंदर। तो इसके बाद हम चलते हैं शूटिंग से, अब हम चलते हैं ट्रायथलॉन पे। मैं बहुत इसका बड़ा फ़ैन हूँ इस चीज़ का, क्योंकि इसमें जो एथलीट होता है वो अपनी पूरी जो लिमिट होती है वो स्ट्रेच करता है। अगर आप देखोगे तो नॉर्वेजियन ओलंपिक्स मेडलिस्ट हैं जिनका नाम है क्रिस्टेन, और उन्होंने रिकॉर्ड बनाया। इन्होंने क्या करा, पूरी रेस को ख़त्म कर दिया है सात घंटे से पहले। और ऐसे ही वुमेंस के अंदर आप देखोगे तो ब्रिटेन की केट मैथ्यू हैं जिन्होंने फर्स्ट वुमेन बन चुके हैं जो कि आठ घंटे के अंदर ये रेस कंप्लीट कर दिया है। इस रेस के बारे में मैं डिटेल में भी बताता हूँ। ये जर्मनी में ब्रेंडनबर्ग जर्मनी में हो रही थी। तो इसका जो आयरन डिस्टेंस है या ट्रायथलॉन का डिस्टेंस आप मैं इसके बारे में बताता हूँ, तो ये 3.8 किलोमीटर की स्विमिंग होती है इसके अंदर। उसके बाद 180 किलोमीटर की आपको बाइक साइकिल साइकिलिंग करनी पड़ती है और फिर उसके बाद 42.4 किलोमीटर की रनिंग। तो आप समझ सकते हो यार कि मतलब ये कोई छोटी बात नहीं है और ये सब एक साथ एक स्ट्रेच में करना होता है, है ना। तो अगर आप कि, किसी को कहने लगो आप इंडिविजुअल रनिंग करने लगो या इंडिविजुअल साइकिल चलाने लगो वो भी नहीं हो पाएगी, या इंडिविजुअल स्विमिंग करके दिखा दो चार किलोमीटर तो वो भी नहीं हो पाएगी नॉर्मली। तो यार इसलिए मैं इसे बहुत ज़्यादा मानता हूँ इस गेम को कि ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तकरीबन जो मैंने बताया नॉर्वेजियन हमारे क्रिश्चियन थे, उन्होंने छः घंटे फोर्टी फोर मिनट और ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स के अंदर ये रेस पूरी कंप्लीट करी। तो आप सोच सकते हो भाई, मतलब सात घंटे भी मान लो तो सात घंटे तक वो दौड़ रहा है, साइकिल चला रहा है, स्विमिंग कर रहा है, सिर्फ पूरे सात घंटे। तो यार ये बड़ी बात है। इसके बाद वुमेंस के अंदर चलते हैं हम। केट मैथ्यू ने, इन्होंने वुमेन रेस जी, जीती है और इनका जो टाइम था वो था सात घंटे थर्टी फोर मिनट्स और नाइनटीन सेकेंड्स। इसके बाद हम आगे चलते हैं ISSF world cup Baku की तरफ। अब मैं ले आया हूँ उसका पूरा रिजल्ट्स जिसमें इंडिया के टोटल मेडल्स हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं एवा वेनिल रश्मिता श्रेया, ये जीत चुके हैं gold women's team 10 metre air rifle में गोल्ड जीत चुके हैं। इसके अलावा स्वप्निल और आशी ये जीत चुके हैं gold 50 metre rifle three position mix team के अंदर। और स्वप्निल इंडिविजुअल में जीत चुके हैं सिल्वर 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन के अंदर। और अंजुम जीत चुके हैं silver individual women 50 metre rifle three positions के अंदर अगेन। और इसके अलावा स्वप्निल और दीपक कुमार और गोल्डी गुज्जर ये जीत चुके हैं सिल्वर तकरीबन मेंस रेफल थ्री पोजीशन टीम के अंदर। तो यार कॉन्ग्रेचुलेशंस टू देम। इसके बाद हम चलते हैं athletics की तरफ। अब दो तीन न्यूज़ athletics के ऊपर होंगी। बकान रैली रिले कप जो हुआ था उसमें इंडियन वुमेन्स ने again four into hundred metre teams में गोल्ड जीत लिया और मेन यहाँ का four into four hundred metre के अंदर उन्होंने सिल्वर जीत लिया है। अगर आप इसकी डिटेल में आप टीम मेंबर्स देखोगे तो आप देखोगे धनानंद लक्ष्मी जो है इनके साथ में हिमा दास, चिलना दिनेश्वरी, इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है। ये हमारी वुमेन्स टीम की पार्ट थी जो कि टर्की में हो रहा है ये बल्कन रैली कप 2022। इसके अलावा अगर आप मेंस के अंदर आप देखोगे तो मोहम्मद अजमल, इसके अलावा नोहे निर्मल, राजीव और मोहम्मद अनस। इसके बाद हम चलते हैं rabat diamond league के ऊपर। इसमें अविनाश सिब्बल जी ने 3000 मीटर का मतलब आप कह सकते हो तीन किलोमीटर का स्टीप चेज नेशनल रिकॉर्ड तोड़ दिया है। जी हाँ, और इसके अंदर जो एंट्री होती है वो सिर्फ इनविटेशन से होती है, मतलब जो वो चाहते हैं उनको ही बुलाया जाता है। इसके अंदर सिर्फ एथलीट, इंडियन एथलीट सिर्फ अविनाश ही थे जिन्होंने फिफ्थ पोजीशन पा ली है इसके अंदर। और इनकी जो टाइमिंग थी वो eight minute eight eight minute twelve second और फोर्टी एट मिली सेकेंड्स थी। इसके बाद आ, हाँ ये इसके बाद अगर आप देखोगे इसके अंदर जीता कौन है तो आप ये देखोगे सोए फिनिल मोरक्को के जो थे ये जीते हैं। इसके अलावा अगर आप इथोपिया के लेमेचा, इन्होंने सिल्वर जीत लिया है और इसके अलावा इथोपिया के ही तेगेंग ने ब्रॉन्ज जीत लिया है। इसके बाद हम आगे चलते हैं खेलो इंडिया की तरफ। तो यार खेलो इंडिया अभी तेरह जू, जून तक होने वाला है। मैं जानता हूँ अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी ये आपके लिए अपडेट है। हरियाणा ने 33 gold, silver 27, bronze 36, total 96 medals हो चुके हैं। और महाराष्ट्र के 32 गोल्ड्स, 28 सिल्वर, 25 ब्रॉन्ज और टोटल 85 मेडल्स आ चुके हैं। तो आप अपनी स्टेट के भी मेडल्स देख सकते हो और यार कमेंट में ज़रूर बताना आपके स्टेट के कितने गोल्ड मेडल या टोटल मेडल बता दो कि वो कितने थे। और ये भी बताना कौन at the end of the ये youth games, Khelo India youth games, कौन सी स्टेट आपको लगता है सबसे आगे आएगी या कौन सी जीतेगी। तो यार ये कमेंट में ज़रूर बताना। इसके बाद हम चलते हैं esports की तरफ। esports की प्रीमियर लीग सीजन टू होने वाला है। जैसे आप जानते हो पिछले साल भी ये हुआ था, तो इस साल भी ये होने वाला और ये 21 जून से शुरू होने वाला है, जिसके अंदर एक करोड़ का पूल प्राइज होगा। तो यार ये बहुत ही बढ़िया यार esports के लिए। तो esports का जो इकोसिस्टम ये बिल्ड कर रहा है वो बहुत ही बढ़िया है। ये पहली ऐसी फ्रेंचाइजी है जो कि मतलब गेमिंग के ऊपर फोकस कर रही है, esports प्रीमियर लीग, और ये इक्कीस जून से होने वाला है। इसके अंदर जो गेम होगा वो आपका, मेरा, सबका favourite battleground mobile game BGMI ये होने वाला है। और इसके पहला होगा इनिशियल फेज जिसके अंदर ऑनलाइन क्वालिफायर्स होंगे, जो मतलब आप हम सब क्वालिफाई कर सकते हैं। एक होता है इनविटेशनल क्वालिफायर जिसमें ये अपनी मर्जी से जिन्हें लगता होगा कि हाँ ये अच्छी टीम है, खेलती है, तो उनको ये बुलाएंगे और ये सब शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे टॉप 18 टीम्स के लिए। इसके बाद हम चलते हैं जो पहली 12 टीम होंगी वो क्या, वो कौन कौन सी होंगी। दो टीम जो ऑनलाइन इवेंट्स में जो टॉप 2 होंगी वो टीम आएंगी और टॉप 10 टीम्स जो कि इनविटेशन से बुलाई होंगी, तो ये टोटल मिला के 12 टीम हो जाएंगी जो कि इनिशियल होंगी। इसके बाद वो फाइनल फेज़ के लिए आगे बढ़ेंगी और इनमें जो फाइनल फेज़ होगा इसमें दो स्पॉट रह जाएंगे टॉप 2, मतलब वही फर्स्ट और सेकंड, उनके बीच में फिर फाइनल होगा और उनमें जीता जाएगा। इसके अलावा आप देखोगे तो ऑनलाइन अगर क्वालिफायर होते हैं उसमें आप देखोगे कि मैंने टॉप 2 ही लाता, तो टॉप 2 ही की बात करी थी। इसके अलावा जो 3 से 10 तक है, मतलब 7 टीमें जो बात की होंगी, और ऐसी ही इन्विटेशन से जो 11 से 18 तक की टीम होंगी तो उनके आपस में भी कंपटीशन होंगे ताकि जो 3 स्पॉट्स जो बचे हैं उनको वो फिल कर सकें। और इसके अलावा दो यार इन्होंने डायरेक्ट इनवाइटेड टीम्स भी रखी हैं कि कोई इनको इनवाइट करनी हो किसी टीम को तो वो रखा जा सकता है। और इसको स्पॉन्सरशिप कर रहे हैं हमारे प्रेजेंटिंग स्पॉन्सर्स हैं टेक्नो मोबाइल, तो यार ये बहुत ही बढ़िया है, इनको स्पॉन्सरशिप भी आनी चाहिए इसी तरीके से। और जी हाँ, ये चीज़ ज़रूर देखना, जो 16 साल के ऊपर हैं वही सिर्फ इसके लिए रजिस्टर कर सकते हैं। <laughs> तो पहले अपनी एज देख लें फिर ही पार्टिसिपेट करना। और जो रजिस्ट्रेशन है इसका 15 जून से शुरू होने वाला है और, और जो लास्ट डेट होगी उसकी जून 20 तक होगी। तो यार मुझे लगता है आप इसके लिए बहुत एक्साइटेड होंगे, तो यार कमेंट में ज़रूर लिखना आप एक्साइटेड हो कि नहीं। इसके अलावा हम चलते हैं French Open की तरफ। जी हाँ, मैं French Open के लिए भी का भी रिजल्ट ले आया हूँ जो कि 22 मई से 5 जून तक हुआ था। ये हमारा twenty one twenty six edition था और ये ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स के अंदर आता है। आ, इसके अलावा जो इसका जो सरफेस है वो क्ले है, लोकेशन फ्रांस। इसके अलावा चैंपियन अगर आप देखोगे मेन सिंगल के अंदर आप देखोगे राफेल, ये तो आप सब जानते ही होंगे। वुमेन सिंगल के अंदर आइजा यार, और इसके अलावा मेंस डबल में आप देखोगे तो मा, मार्सिलो जीन। इसके अलावा वुमेन डबल, वुमेन्स डबल में अगर आप देखोगे कैरोलिना क्रिस्टीना। इसके अलावा मिक्स डबल में एना और वेस्ले। तो बाकी रिजल्ट्स आ रहा आप अपने सामने भी देख सकते हो, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत हो तो माफ़ करना यार। और बाकी अगर आपको ऐसी न्यूज़ पसंद आती है तो यार इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करो, वहाँ पे मैं डेली अपडेट्स डालता रहता हूँ। देखो bgmi का अपडेट पहले ही आ चुका था, तो आपको फॉलो वहाँ पे फॉलो कर सकते हो। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं। पसंद आया कोई भी न्यूज़ अच्छी लगी वो यार कमेंट करके ज़रूर बताना क्या चीज़ अच्छी लगी, क्या चीज़ मैं इंप्रूव कर सकता हूँ। तो thanks for watching this video, thank you.